नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों Bihar SI pt का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे चलाया जा रहा है। ये आपका सेट नंबर 18 का है। इसके पहले का अगर आप सभी लोगों ने सेट अभी तक नहीं लगाया है तो उसको जाइए तुरंत लगाइए। रिवीजन बेहतर तरीके से करते रहिए डेली बेस पे, और अपना जहां पर भी आपको कंफ्यूजन हो रहा है और आपको जहां पे लग रहा है कि ज़्यादा पढ़ना चाहिए, बुक उठा के वहां से रिवीजन करना शुरू कर दीजिए। और हाँ, यहाँ पे आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप सभी लोग अपना कमेंट करके बताइएगा कि इन 100 क्वेश्चन में से आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। अगर आपका यहाँ पे 60 प्लस क्वेश्चन सही हो रहा है तो आपकी तैयारी बेहतर तरीके से चल रही है। तो आप सभी लोग का जो कट ऑफ है, याद रखिएगा, वो कट ऑफ आपका यहाँ पे 60 प्लस है। तो जो जो 60 प्लस सही करेगा वो अपना कमेंट करके बताएगा, ठीक है। और जो 60 प्लस से कम क्वेश्चन सही कर रहा है उसको और बेहतर तरीके से तैयारी करने की ज़रूरत है। एक वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप सभी लोग को लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं डेली बेस पे वीडियो बनाने का पूरा कोशिश करता हूँ। तो एक लाइक करके जाइएगा, अभी तुरंत आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि सेट लगाने के बाद आप भूल जाते हैं और आप लाइक नहीं कर पाते हैं। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला कहता है कि हड़प्पा संस्कृति निम्न में से किस काल से संबंधित मानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कांस्य युगीन। याद रखिएगा, कांस्य युगीन नृत्यांगना मोहनजोदड़ो से मिलती है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम सभी को पता ही होगा, सिंधु घाटी सभ्यता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, वैदिक कालीन लोगों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा तांबा का। याद रखेंगे सभी लोग, उत्तर वैदिक काल में लोहा का प्रयोग होता था। आप मतलब जो लोहा का प्रयोग है वहां से शुरू हो गया था उत्तर वैदिक काल में। आप दूसरा पॉइंट ये याद रखिएगा कि आर्य कहाँ से आए थे? तो आर्य भारत में सर्वप्रथम पंजाब क्षेत्र से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, सर्वप्रथम चारों आश्रमों के विषय में जानकारी कहाँ से मिलती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जावालोपनिषद से। याद रखिएगा, ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। इस काल में राज्यपाल को क्षत्रप कहा जाता था। याद रखेंगे, शकों के काल में शासकों को महाक्षत्रप कहा जाता था। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, किस वंश के शासक ने क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया? तो याद रखिएगा शकों ने। अभी मैंने आपको बताया है आपको, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अलबरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा किताब उल हिंद। आंसर आपका बी हो जाएगा। याद रखेंगे, अलबरूनी 1017 से लेकर के 1027 ईस्वी तक भारत में निवास किया था। फिरदौसी ने शाहनामा में अफरिसियान वंश का वर्णन किया है। सेना को दशमलव प्रणाली के आधार पर संगठित करने की व्यवस्था दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान द्वारा की गई है?
तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अलाउद्दीन खिलजी। याद रखेंगे, डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अलाउद्दीन सेना को नकद वेतन नगद वेतन देने का भी प्रथम सुल्तान माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। भारत का तूती हिंद, याद रखिएगा तूती हिंद किसे कहा जाता है? तो सभी को पता ही होगा, अमीर खुसरो को कहा जाता है। याद रखेंगे, अमीर खुसरो अलाउद्दीन के दरबारी कवि थे। इन्हें सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय भी दिया जाता है। नेक्स्ट है कि धर्म के प्रति उदार दृष्टिकोण के कारण अकबर ने 1575 ईस्वी में इबादत खाना यानी धर्म संसद की स्थापना किस स्थान पर की है? तो ये किया था फतेहपुर में। याद रखिएगा, आठ का क्वेश्चन नंबर सी हो जाएगा। 1575 ईस्वी में इबादत खाना का निर्माण हुआ था, आप सभी लोग याद रखिएगा। रूप चित्र का निर्माण किसके समय में हुआ था? रूप चित्र का निर्माण किसके समय में हुआ था? तो याद रखेंगे अकबर हो जाएगा। देखिए, अकबर ने चित्रशाला विभाग की स्थापना की थी, आप इसको याद रखिएगा। अकबर अकबर के दरबार का जो प्रसिद्ध चित्रकार थे वो कौन थे? तो अब्दुल रसमत थे, याद रखिएगा। निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया था? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी सदाशिवराव भाऊ। याद रखिएगा, आपका आंसर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर यहाँ पे सी हो जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दूसरा आ, मतलब क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में थोड़ा सा ये भी जान लीजिएगा कि शिव विश्व विश्वास राव पेशवा बालाजी बाजीराव का 18 वर्षीय पुत्र था। ठीक है, विश्वास राव का नाम मात्र का सेनापति था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर अलेवन पे। जहां केवल कायरता और हिंसा के बीच चुनाव करना हो, वहां मैं चाहूँगा कि अपनी बेइज्जती को एहसास नज़रों से देखते रहने के बदले भारत अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा करने के लिए हथियार का सहारा ले। यह कथन किसका है? तो यह कथन देखा जाए तो महात्मा गांधी जी का है, आप इसको याद रखिएगा। सत्य और अहिंसा में गांधी जी को सत्य को अधिक महत्वपूर्ण देते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कहता है कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रयुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बेलगांव 1924 में। याद रखेंगे सभी लोग, बेलगांव 1924 में। अगला है कि निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? तो सह्याद्री के नाम से आपका पश्चिमी घाट जाना जाता है, यानी आपका देखा जाए तो बी हो जाएगा। सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कालसुबाई है, आप इसको याद रखिएगा। सूर्योच्च सूर्योच्च के समय पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी होती है, यानी सूर्योदय के समय? तो याद रखेंगे सभी लोग, आपका आंसर 15.2 करोड़ किलोमीटर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आते हैं कि एस्किमो लोगों द्वारा टुंड्रा क्षेत्रों में बर्फ के टुकड़ों की सहायता से बनाए गए अर्धगोलाकार आवासों को क्या कहा जाता है?
तो सभी को पता ही होगा, इग्लू कहा जाता है। आप इसको याद रखिएगा। क्राय यह अफ्रीका के वांटू एवं काफिर तथा नेपा नेटाल के जूतू प्रजातियों द्वारा घास से निर्मित मानव अधिवास को कहा जाता है। किस देश ने गीतेगा, याद रखिएगा, गीतेगा को अपनी नई राजनीतिक राजधानी घोषित की है? तो करेक्ट आंसर आपका बुरुंडी हो जाएगा, यानी डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सोना। देखिए सोना सबसे अधिक आघात वर्ध्य धातु है, आप इसको याद रखिएगा। सोना सर्वाधिक अक्रियशील धातु है। तमिलनाडु के तटीय भागों में जाड़ों के वर्षों यानी जाड़ों में वर्षा की प्राप्ति निम्न में से किससे होती है? तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, उत्तरी पूर्वी मानसून। याद रखिएगा 18 का आपका आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता निम्नलिखित में से किस द्वीप पर स्थित है? तो यह आपका स्थित है जावा में। याद रखेंगे जावा, सुमात्रा और सुलावेसी द्वीप इंडोनेशिया में स्थित है। बेफिन, विक्टोरिया तथा इलिस ये सब आपका द्वीप कनाडा में स्थित है। ठीक है, देश की सर्वाधिक तेज गति से चलने वाली ट्रेन कौन सी है? तो ये ट्रेन आपको पता ही होगा, वंदे भारत एक्सप्रेस हो जाएगा, यानी ट्वेंटी का आंसर देखा जाए तो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्य की संख्या कितनी है? तो याद रखिएगा आपका नौ राज्यों की संख्या है। अगर आपको नौ याद होना चाहिए तो बहुत ही बेहतर होगा। इसको याद रखिएगा कि आपका गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, गोवा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि विश्व की सबसे शांत सीमा के रूप में विख्यात उनचास मीटर समांतर अक्षांश रेखा किन दो देशों को अलग करती है? तो ये अलग करती है संयुक्त राज्य अमेरिका तथा कनाडा को। याद रखेंगे आपका आंसर यहाँ पे 22 का आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अब अड़तीसवीं अगर पूछा जाए तो उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया, अगर आपसे हिंडनबर्ग पूछा जाए तो जर्मनी एवं पोलैंड मारिएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में से कौन सी जलधारा यूरोप की गर्म कंबल के उपनाम से जानी जाती है? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गल्फ स्ट्रीम। याद रखिएगा डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। गल्फ स्ट्रीम अटलांटिक महासागर की गर्म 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 धारा है, आप इसको याद रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे कि भारत में सर्वोच्चतम श्रेणी का संगमरमर निम्न में से किस स्थान से प्राप्त होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मकराना। याद रखिएगा मार्बल अवसादी चट्टान चूना पत्थर से प्राप्त कायांतरिक चट्टान है, आप इसको याद रखिएगा। संगमरमर राजस्थान, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु तथा कर्नाटक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, पेन, पेंसिल बनाने में निम्न में से किस वृक्ष की लकड़ी का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है?
तो इसका आंसर हो जाएगा सीडान, सीडार आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का। 26 पे आते हैं कि किस दिन से संबंधित सभा का अंतरिम संसद के रूप में आविर्भाव हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950 को। याद रखेंगे सभी लोग, संविधान सभा 12 मई उन्नीस सौ बावन तक अंतरिम संसद के रूप में कार्य करता रहा। ठीक है, भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार भारत की जनता है। क्वेश्चन नंबर 27 कहता है निम्नलिखित में से किस लेखक के द्वारा ए आर रहमान की जीवनी notes of notes of a dream नामक पुस्तक लिखी गई है? तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो मनु जोसेफ के द्वारा लिखा गया है। यानी 27 का आंसर देखा जाए तो आप सभी लोग एक सेकेंड, 27 का आंसर यहाँ पे गलत दिया हुआ है, ठीक है, इसको मैं क्लियर कर रहा हूँ। 27 का आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है, कृष्णा त्रिलोक हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा कृष्णा त्रिलोक हो जाएगा, आपको एक भी प्रश्न गलत नहीं बताया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28, संवैधानिक संशोधन विधेयक को राज्य विधानमंडलों के पास कब भेजा जाता है? तो आप इसको याद रखिएगा, आपका राष्ट्रपति संस्तुति मिलने के पूर्व, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर 29, राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की उद्घोषणा के कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक होती है? तो ये आपका आवश्यक होता है वन मंथ, याद रखिएगा वन मंथ आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। यथार्थतः मंत्रिपरिषद तब तक पद पर बना रहेगा जब तक उसे निम्न में से विश्वास प्राप्त हो। तो करेक्ट आंसर आपका थर्टी का देखा जाए तो लोकसभा हो जाएगा, याद रखिएगा। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करता है। मंत्रिपरिषद मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा के अध्यक्ष को कौन पद की शपथ ग्रहण करवाता है? चलिए बताइए। तो आपका आंसर यहाँ पे शपथ ग्रहण की आवश्यकता नहीं होती है, यानी आपका यहाँ पे आंसर डी हो जाएगा। यदि संसद के एक सदन का कोई सदस्य दूसरे सदन के लिए भी निर्वाचित हो जाता है तो पहले में उसका स्थान कब से रिक्त हो जाता है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, अन्य सदन की सदस्यता के लिए शपथ ग्रहण करने वाले दिन से, यानी आपका यहाँ पे आंसर सी हो जाएगा। जब से वो शपथ ग्रहण करता है तभी से उसका स्टार्ट हो जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कॉमनवेल्थ का चौवनवां सदस्य देश कौन सा बन गया है? तो चौवनवां देश कौन सा बन गया है? तो आपका मालदीव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश कामकाज के लिए किस भाषा का इस्तेमाल किया जाता है? तो भाषा का नाम है अंग्रेजी, याद रखिएगा, बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान अनुच्छेद 348 के में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों की कामकाज की भाषा अंग्रेजी का उल्लेख किया गया है।
लोकसभा का सचिवालय निम्न में से किसके अंतर्गत कार्य करता है? तो ये कार्य करता है किसके अंतर्गत? तो याद रखेंगे आपका आंसर यहाँ पे लोकसभा के अध्यक्ष हो जाएगा। तो ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन आ गया है, तो मैं आंसर बता दूंगा, आप इसको आंसर कर लीजिएगा। तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक पे क्या असर पड़ेगा? घटता है, बढ़ता है, यही आपको बताना है। तो याद रखिएगा दाब बढ़ाने पर जो बर्फ का गलनांक होता है वो घट जाता है, यानी ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान का नारा किसने दिया है? तो याद रखेंगे सभी लोग, नरेंद्र मोदी जी ने दिया था। याद रखिएगा जय जवान जय किसान कि ये नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। जय जवान जय किसान जय विज्ञान ये अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था, ठीक है। तीनों को आपको याद रखना है। विश्व में प्रथम मुस्लिम योग शिविर का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये आपका किया गया है कहाँ पे? तो उत्तराखंड में, याद रखिएगा उत्तराखंड में। तो आप 40 का चित्र में प्रदर्शित आंख में कौन सा दोष होता है ये बताना है आप सभी लोग को। तो देखिए 40 का आंसर आपका ए हो जाएगा, निकट दृष्टि दोष। याद रखिएगा इसमें लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, फोकस दूरी घट जाती है तथा लेंस की जो क्षमता होती है वो बढ़ाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, भारतीय थल सेना द्वारा भारत की किस नदी पर मैत्री ब्रिज का निर्माण करवाया गया है? तो ये आपका करवाया गया है सिंधु नदी पर। याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। ऑपरेशन नंबर प्लेट अभियान किस संस्थान, संस्था या फिर मंत्रालय द्वारा चलाया गया है? तो ये आपका चलाया गया है रेलवे सड़क, रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ के द्वारा ये आपका चलाया गया है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा घोषित राष्ट्रीय पुरस्कार में से इस वर्ष लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो ये आपका किया गया है, याद रखिएगा प्रो अशोक साहनी के द्वारा। ये आपका आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर 44 कहता है कि यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूध का घनत्व क्या होगा, उस पर क्या प्रभाव पड़ जाएगा? तो याद रखिएगा बढ़ जाता है। अब केंद्रीय एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से हल्के व भारी कणों को पृथक किया जाता है, यानी ये आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। प्रतिष्ठित 2020 बुकर पुरस्कार के लिए 13 लेखकों में से चुने गए बर्नट शुगर नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे अवनी दोषी, दोषी हो जाएगा सभी लोगों का आंसर। यहाँ पे 46 का आंसर सी कर लीजिएगा सभी लोग, ठीक है। सामान्य मनुष्य का रक्तदाब होता है, सामान्य मनुष्य का रक्तदाब होता है, याद रखिएगा 120/80 हो जाएगा। जीवन की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? ये तो सभी को पता ही होगा। जीवन की उत्पत्ति जो है वो आपका प्री कैम्ब्रियन के काल में किया गया था, यानी आपका आंसर यहाँ पे देखा जाए तो डी हो जाएगा। जीव की उत्पत्ति सर्वप्रथम जल में हुई थी, यानी जलीय जीव की देखा जाए तो।
ग्लाइकोजन का संचयन होता है। आप सभी लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ आप सभी लोग को पूरा बुक का पीडीएफ मिल जाएगा। सभी लोग डाउनलोड कर रहे हैं तो आप सभी लोग किसी से पीछे मत रहिए। अगर आपके तरफ बुक मिल रहा है तो बेहतर है, नहीं तो आप पीडीएफ डाउनलोड करके अपना तैयारी कर सकते हैं। इसका आंसर आपका यकृत एवं पेशियों में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? निम्नलिखित में से इनमें से कौन सा युग्म है जो सही है? तो आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, जिब्रेलिन पादप हार्मोन। याद रखिएगा 50 का आंसर आपका बी हो जाएगा। जिब्रेलिन की अगर खोज देखा जाए तो 1926 में किया गया था, कुरोसावा ने की थी। ठीक है, सभी जिब्रेलिन दुर्बल अम्ल होते हैं। निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु श्वसन करता है? तो याद रखिएगा आपका हाइड्रा हो जाएगा, यानी 51 का आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। कंप्यूटर हार्डवेयर जो कि सिलिकॉन से बनता है, आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है, क्या कहलाता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका उपयुक्त में से कोई भी नहीं होगा। डेटाबेस डेटा का संग्रह होता है, आप इसको याद रखिएगा। एड्स का विषाणु इनमें से किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे रक्त में टी कोशिकाएं हो जाएगा, यानी ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54, स्वतः स्वतः चलित गाड़ियों में लगे हुए ब्रेक में किस प्रकार की व्यवस्था होती है? तो देखा जाए तो आपका आंसर हाइड्रोलिक व्यवस्था हो जाएगा, यानी ए आपका सही उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। निम्न में से किस अर्थशास्त्री ने एक विकासशील देश के लिए रोलिंग योजना यानी रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा गुन्नार मिल्डर। याद रखिएगा गुन्नार मिल्डर हो जाएगा आप सभी लोग का आंसर। क्वेश्चन नंबर 56 कहता है कि भारतीय जनसंख्या की वृद्धि दर की दृष्टि से कौन सा वर्ष महान विभाजन वर्ष माना जाता है? तो देखिए इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा 1921। याद रखिएगा वर्ष 1921 के बाद भारत की जन जनगणना सॉरी जनसंख्या में लगातार वृद्धि हुई थी, याद रखिएगा 21 के बाद। निम्नलिखित में से कौन नीति आयोग के सदस्य नहीं है? इनमें से बताना है कि नीति आयोग के सदस्य इनमें से कौन नहीं है। तो याद रखिएगा सभी लोग का आंसर यहाँ पे 57 का देखा जाए तो डी हो जाएगा, प्रो सुरजीत भल्ला। ठीक है, भारत में योजना योजना अवधि में कुल कितनी बार योजना अवकाश आया है? चलिए बताइए। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 58 का ऑप्शन बी, 3 बार। निगम कर देय होता है, निगम कर देय होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कंपनियों के लाभ पर। याद रखिएगा कंपनियों के लाभ पर। क्वेश्चन नंबर 60 कहता है किस बैंक ने कोविड 19 के खिलाफ संघर्ष में भारत का समर्थन करने हेतु एशिया पैसिफिक डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड से भारत को तीन मिलियन डॉलर यानी 22 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, आपका आंसर यहाँ पे एशियाई विकास बैंक हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। आप सभी लोग इसका मुख्यालय बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। संयुक्त राष्ट्र की आम सभा का वार्षिक अधिवेशन किस माह के तीसरे मंगलवार से शुरू होता है? तो ये आपका शुरू होता है सितंबर से, याद रखिएगा, आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। महासभा में वर्तमान में एक सौ तिरानवे देश हैं, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा। भारतीय नौसेना के अध्यक्ष के पद को क्या कहते हैं? तो उनको कहा जाता है एडमिरल, याद रखिएगा, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्थल सेना के अध्यक्ष को जनरल कहा जाता है, आप इसको याद रखिएगा। वायु सेना के अध्यक्ष को एयर चीफ मार्शल कहा जाता है। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा क्या? क्या परिवर्तित रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा? तो याद रखेंगे आपका घनत्व अपरिवर्तित रहेगा। भारत में किस स्थान पर स्थित जहांगीर महल को हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो ये आपका शामिल किया गया है ओरछा, याद रखिएगा, डी आपका सही उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। प्रतिचुंबकीय, याद रखिएगा, कहता है प्रतिचुंबकीय पदार्थ का उदाहरण है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ का उदाहरण है, तो आपका आंसर यहाँ पे मरकरी हो जाएगा। याद रखिएगा, अचुंबकीय पदार्थ aluminium, platinum, chromium, sodium, oxygen होता है, ठीक है। प्रतिचुंबकीय सभी को पता ही होगा, आपका हो जाएगा जस्ता, बिस्मथ, तांबा, चांदी, सोना, हीरा, नमक, जल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने व्यक्तिगत यानी व्यक्तिगत यूपीआई भुगतान लिंक यानी M pay dot me launch किया है? तो याद रखिएगा आपका मूवी क्विक हो जाएगा, यानी आपका आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस कंपनी को पहली वैसी कंपनी होने का श्रेय प्राप्त हुआ है जिसका बाजार पूंजीकरण हाल ही में 10 लाख करोड़ रुपए पा कर यानी पा कर गया है? चलिए बताइए। तो करेक्ट आंसर आपका देखा जाए तो ए हो जाएगा रिलायंस इंडस्ट्रीज, ए आपका आंसर हो जाएगा। देश में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अब तक कितनी रह गई है? तो अब तक देखा जाए तो आपका आठ हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। सना मारिन निम्नलिखित में से किस देश की सबसे युवा प्रधानमंत्री चुनी गई हैं? तो ये आपका चुना गया है फिनलैंड, ये आप रखिएगा, याद रखिएगा, आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? चलिए बताइए। तो आपका आंसर यहाँ पे कोशित हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। जल के अणुओं के लिए कोशिका भित्तियों का आकर्षण बल कहलाता है क्या? तो करेक्ट आंसर आपका ससंजन ससंजन हो जाएगा, बी आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72 कहता है तीन से चार वर्ष के बच्चे में कौन से दांत नहीं होते हैं?
तो याद रखिएगा चर्वणक ये दांत नहीं होते हैं, यानी आपका आंसर यहाँ पे 72 का देखा जाए तो डी हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 73 पे। जीवाणु को दलहनी पौधों की जड़ में निवास करते हैं। चलिए बताइए, इसका सही उत्तर हो जाएगा राइजोबियम। याद रखिएगा 73 का आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। कुछ जीवाणु जैसे एजो, एजेटोबैक्टर या फिर क्लोलो, क्लोस्ट्रीडियम भूमि में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, इसमें भी भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ती है। ठीक है, नेक्स्ट, किसी जीवधारी द्वारा उत्पन्न एक यौगिक जो दूसरे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकता है क्या कहलाता है? तो आंसर आपका हो जाएगा प्रतिजैविक। याद रखिएगा ये आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। पर्णहरित पाया जाता है, पर्णहरित पाया जाता है तो हरित लवक के ग्रेना में। याद रखिएगा 75 का आंसर ए हो जाएगा। क्लोरोफिल वर्ण, वर्णक मुख्यतः देखा जाए तो हरित लवक नामक कोशिका में पाया जाता है, आप इसको याद रखिएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किस दिन अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी दिवस मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है कौन सी तारीख को, सभी लोग बताएंगे कमेंट करके अपना आंसर। तो क्या बताएंगे आप सभी लोग आंसर? देखिए 76 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 20 मई को। ठीक है, 76 का आंसर आपका 20 मई हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित किस लेखक को 2018 में आई उनकी पुस्तक early Indians the story of our ancestors and where we came from के लिए बारहवां शक्ति भट्ट बुक भट्ट बुक प्राइज दिया गया है? तो आपका आंसर यहाँ पे टोनी नोसेफ हो जाएगा, डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 78 कहता है कि हाल ही में Bihar राज्य खाद्य आयोजन का अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किसे क्या किया गया है? तो याद रखिएगा विद्यानंद विकल को कहा गया, यानी किया गया। बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप 79 का आंसर कर लीजिएगा, आपका आंसर मैं बता दूंगा 35 होगा, आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा क्योंकि सॉल्व करने में समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है, उस्ताद अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक हैं? तो आपका राइट आंसर सरोद हो जाएगा, याद रखिएगा डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। सरोद याद रखिएगा। देखिए सितार आप याद रख लीजिए कौन कौन फेमस फेमस नाम है आपके, रविशंकर हो जाएंगे और शाहिद परवेज हो जाएंगे, आप इनको याद रखिएगा। और तबला से रिलेटेड कौन कौन है तो तलीफ खां और कंजरिया पिल्लई। ठीक है, और सहनाई याद रखिएगा आपका दयानंद जगन्नाथ और बड़े गुलाम अली। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी वन पे कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में देखा जाए तो आपका पंद्रह हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। प्रत्येक तीन वर्ष बाद पाँच न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं, ठीक है। अगला है पिन कोड में प्रथम अंक संकेतित होता है, तो करेक्ट आंसर आपका 82 का देखा जाए तो निश्चित क्षेत्र का हो जाएगा, यानी बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है 83, किस आपका मैथ्स का क्वेश्चन है तो आप इसको आंसर कर लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ 25 हो जाएगा। हिंद महासागर के तट पर स्थित देशों में सर्वाधिक तट लंबाई वाला देश कौन सा है? तो आंसर आपका हो जाएगा भारत। याद रखिएगा भारत आपका सही उत्तर हो जाएगा। विश्व में सबसे लंबी तटरेखा कनाडा का है, ठीक है। पांडिचेरी केंद्र शासित क्षेत्र निम्नलिखित में से कितने राज्यों में अवस्थित है? तो यह आपका अवस्थित है तीन राज्यों में। याद रखिएगा 85 का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। चेंचियो जनजाति किस प्रदेश की निवासी है? तो ये आपकी निवासी है आंध्र प्रदेश की। कहाँ की? आंध्र प्रदेश की। कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? तो ये आपका प्रयोग होता है खेर। याद रखिएगा बी आपका आंसर हो जाएगा। Bihar में सर्वाधिक वर्षा कहाँ के मानसून से प्राप्त होता है? तो देखिए इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी। करेक्ट आंसर आपका 88 का बी हो जाएगा। मानसून शब्द मौसमी शब्द से बना है जो अरबी भाषा का शब्द है। 41 वर्ष पहले हुए मामला यूसुफ जाई पर हुए हमले पर बनने वाली फिल्म गुल मकई के निर्देशक कौन हैं? तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे एच ई अमजद खां हो जाएगा। रमन मैग्सेसे अवार्ड के अवार्ड के सम्मानित टी एस कृष्णा की पुस्तक निम्न में से कौन सी है? तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी सेबेस्टियन एंड सन्स। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 91 कहता है कि निम्न में से कौन सी नदी पाकिस्तान में नहीं बहती है? तो पाकिस्तान में कौन सी नदी नहीं बहती है? तो व्यास हो जाएगा, ठीक है, व्यास। निम्न में से कौन सी जल जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित है? चलिए बताइए। तो आपका बेरिंग हो जाएगा, डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। मध्य पूर्व देश के समूह में शामिल हैं, तो राइट आंसर आपका पश्चिमी एशिया के देश हो जाएंगे, यानी बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। Bihar के मैदानी भागों में चलने वाली गर्म हवा जिसे लू कहा जाता है उसकी रफ्तार कितनी होती है? तो उसकी रफ्तार लमसम देखा जाए तो 8 से 16 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से होता है, यानी चौरानवे का आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य राजस्थान में नहीं है? तो ये तो सभी को पता ही होगा, राजा जी। राजा जी कहाँ पे है? याद रखिएगा ये आपका कहाँ पे है? आ, ये राजा जी शायद उत्तराखंड में है, ठीक है, उत्तराखंड मारिएगा, ये आपका राजा जी, ये आपका अलग है, ठीक है।
अगर दुधवा पूछा जाए तो दुधवा आप मारिएगा कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है कि मुहाजिर, मुहाजिर कौन है? मुहाजिर तो याद रखिएगा आपका अवि-, अविभाजित भारत के उस भाग के मुसलमान जो पाकिस्तान से बाहर थे किंतु उन्होंने पाकिस्तान में रहना पसंद किया। भसीन पुरस्कार दिया जाता है किस क्षेत्र में? ये सब देखिए आपको बुक में शायद ही मिले, तो आप सेट लगाएंगे तभी आपको ये सब क्वेश्चन पकड़ में आएगा। तो 97 का आंसर आपका विज्ञान के क्षेत्र में हो जाएगा, भसीन। ठीक है, आप 97, अ, 98 का आंसर कर लीजिएगा, आंसर मैं बता दूंगा छः हज़ार, अ, छः सौ हो जाएगा। पिनाक है, पिनाक तो याद रखिएगा पिनाक आपका हो जाएगा, अ, बहुबैराल रॉकेट प्रणाली, बी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100 और लास्ट कहता है कि निम्नलिखित में से किस खेल में फ्री थ्रो दिया जाता है? तो ये आपको पता ही होगा, ये बास्केटबॉल में दिया जाता है, यानी आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। अब ये प्रश्न आपसे पूछा जाए कि बास्केटबॉल का आविष्कार कब हुआ था, तो 1891 में किया गया था। तो फ्रेंड्स ये आप सभी लोग का 100 क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक शेयर करके जाइएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे इतना मोटिवेशन करता है कि मैं डेली बेस पे वीडियो बनाने के लिए मजबूर होता हूं, ताकि आप सभी लोग डेली बेस पे लगे रहते हैं। तो लाइक करके जाइएगा और अपना राय दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि मुझे भी लगे कि हाँ आप सभी लोग अपना राय व्यक्त कर रहे हैं। तो चलिए अगले वीडियो में जल्द ही मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।